Hello everyone, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 18 December 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं 18 December 2023 के Daily Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। और आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर। हाल ही में बीसीसीआई ने किस पूर्व क्रिकेटर की जर्सी को रिटायर करने का फैसला किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी एम एस धोनी। तो हाल ही में बीसीसीआई ने पूर्व क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी की जर्सी को रिटायर करने का फैसला किया है। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं महेंद्र सिंह धोनी। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी बीसीसीआई ने पूर्व कप्तान एम एस धोनी द्वारा पहनी जाने वाली प्रतिष्ठित नंबर 7 जर्सी को रिटायर करने का फैसला किया है। बीसीसीआई ने यह फैसला धोनी की उपलब्धियों को सम्मान देने के लिए लिया है। इससे पहले बीसीसीआई ने महान सचिन तेंदुलकर की जर्सी नंबर 10 को रिटायर किया था और अब इस विशेष क्लब में धोनी का भी नाम जुड़ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोराल्डो मार्टिन्स को हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी गिनी बिसाऊ। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं गोराल्डो मार्टिन्स और इन्हीं को हाल ही में गिनी बिसाऊ देश के प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है। गिनी बिसाऊ गणराज्य के राष्ट्रपति उमारो सिसोको एम्बालो ने गेराल्डो जोआओ मार्टिन्स को फिर से नियुक्त करने का आदेश जारी किया। गोराल्डो जोआओ मार्टिन्स अगस्त 2023 में पीएम के रूप में नियुक्त किए गए थे और नियुक्ति से पहले उन्होंने गिनी बिसाऊ सरकार में वित्त मंत्री के रूप में कार्य किया था। अब गिनी बिसाऊ जो देश है इसकी राजधानी बिसाऊ है और यहाँ की मुद्रा है CFA franc. Next question है, हाल ही में किस स्थान पर भारत का पहला बुलेट ट्रेन टर्मिनल बनाया गया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी अहमदाबाद।
तो हाल ही में अहमदाबाद में भारत का पहला बुलेट ट्रेन टर्मिनल बनाया गया है। भारत का पहला बुलेट ट्रेन टर्मिनल गुजरात के अहमदाबाद में Sabarmati multi modal transport hub में बनाया गया है। यह टर्मिनल अत्याधुनिक और आधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित है और यह उद्घाटन बुलेट ट्रेन की मेजबानी करेगा। भारत की पहली बुलेट ट्रेन अहमदाबाद और मुंबई यानी महाराष्ट्र के बीच संचालित की जाएगी। भारत की Mumbai Ahmedabad high speed rail परियोजना की आधारशिला 2017 में रखी गई थी और 2026 में पूरा होने की उम्मीद है। बुलेट ट्रेन का निर्माण जापान सरकार के तकनीकी और वित्तीय सहयोग से किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में प्रसिद्ध भारतीय कवि तिरुवल्लुवर की प्रतिमा का अनावरण किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी फ्रांस। तो फ्रांस देश में प्रसिद्ध भारतीय कवि तिरुवल्लुवर की प्रतिमा का अनावरण किया गया है। तमिलों द्वारा सांस्कृतिक प्रतीक माने जाने वाले तिरुवल्लुवर की एक प्रतिमा का फ्रांसीसी शहर सेरगी में उद्घाटन किया गया। तिरुवल्लुवर एक भारतीय कवि और दार्शनिक थे। उन्हें तिरुक्कुश के लेखक के रूप में जाना जाता है, जो नैतिकता, राजनीतिक और आर्थिक मामलों और प्रेम पर दोहों का संग्रह है। फ्रांस जो देश है इसकी राजधानी पेरिस है, मुद्रा है यूरो और फ्रांस के प्रधानमंत्री हैं एलिजाबेथ बोर्न। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गद्दाम कुमार प्रसाद को किस राज्य की विधानसभा का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए तेलंगाना। तो हाल ही में गद्दाम कुमार प्रसाद को तेलंगाना राज्य की विधानसभा का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं गद्दाम कुमार प्रसाद। हाल ही में विधायक गद्दाम प्रसाद कुमार को सर्वसम्मति से तेलंगाना विधानसभा का अध्यक्ष चुना गया है। तेलंगाना के प्रोटेम स्पीकर अकबरुद्दीन ओवैसी ने तेलंगाना विधानसभा में इस फैसले की घोषणा की। वे तेलंगाना विधानसभा में विकाराबाद का प्रतिनिधित्व करते हैं और वे आंध्र प्रदेश विधानसभा के पूर्व सदस्य हैं और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांचवें विश्व स्वच्छ पर्यावरण अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन का आयोजन किस स्थान पर किया गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी पटना। तो पांचवें विश्व स्वच्छ पर्यावरण अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन का आयोजन पटना में किया गया। पांचवें विश्व स्वच्छ पर्यावरण अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन का आयोजन पटना के मगध महिला कॉलेज में 12 से 14 दिसंबर तक किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ब्रिटिश भारतीय संगीतकार को 2024 बुकर पुरस्कार निर्णायक पैनल में शामिल किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी नितिन साहनी। तो ब्रिटिश भारतीय संगीतकार नितिन साहनी को 2024 बुकर पुरस्कार निर्णायक पैनल में शामिल किया गया है।
ब्रिटिश भारतीय संगीतकार नितिन साहनी को 2024 बुकर पुरस्कार निर्णायक पैनल के सदस्य के रूप में घोषित किया गया है। वह सलमान रुश्दी की 1981 की बुकर पुरस्कार विजेता मिडनाइट्स चिल्ड्रेन के स्क्रीन रूपांतरण के लिए जाने जाते हैं और अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार यूनाइटेड किंगडम में आयोजित एक अंतर्राष्ट्रीय साहित्यिक पुरस्कार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, fast attack craft INS Tarmugli को किस नौसेना डॉकयार्ड पर कमीशन किया गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए विशाखापट्टनम डॉकयार्ड। तो fast attack craft INS Tarmugli को विशाखापट्टनम डॉकयार्ड नौसेना पर कमीशन किया गया। आईएनएस तारमुगली एक तेज गति से हमला करने वाला जलपोत है। Vice admiral Sandeep Naithani chief of material इस कमीशन समारोह के मुख्य अतिथि थे और इसका नाम अंडमान समूह के एक द्वीप के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिस इंडिया यूएस 2023 का खिताब किसने जीता? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी रेजुल मैनी। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं रेजुल मैनी और इन्होंने ही मिस इंडिया यूएस 2023 का खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया की शीर्ष 50 एशियाई हस्तियों की ब्रिटेन की सूची में कौन शीर्ष स्थान पर रहा है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी शाहरुख खान। तो दुनिया की शीर्ष 50 एशियाई हस्तियों की ब्रिटेन की सूची में शाहरुख खान शीर्ष स्थान पर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में ब्रिटिश कंपनी द्वारा रक्षा क्षेत्र में पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए अयोध्या। तो उत्तर प्रदेश के अयोध्या जिले में ब्रिटिश कंपनी द्वारा रक्षा क्षेत्र में पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा। ब्रिटेन की बड़ी company Trafalgar Square Capital Uttar Pradesh के अयोध्या में डिफेंस विनिर्माण की इकाई लगाएगी। इसके लिए कंपनी कुल पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव यानी बीआरआई प्रोजेक्ट से बाहर हो गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए इटली। तो इटली जो देश है वो चीन के belt and road initiative project से बाहर हो गया है। चीन के dream project belt and road initiative से इटली बाहर हो गया है। साल 2019 में इटली बीआरआई में शामिल हुआ था और विदेश मंत्री एंटोनियो ताजनी ने कहा कि चीन के साथ बीआरआई में शामिल होने के बाद भी दोनों देशों के बीच व्यापार में उम्मीद के अनुरूप वृद्धि नहीं हो पाई है। अब चीन वो इटली जो देश है इसकी राजधानी रोम है, मुद्रा यहाँ की यूरो और इटली के प्रधानमंत्री हैं जॉर्जिया मेलोनी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलबुर्गी ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी राम कुमार रामनाथन। तो कलबुर्गी ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2023 में पुरुष एकल का खिताब राम कुमार रामनाथन ने जीता है। भारत के राम कुमार रामनाथन ने फाइनल में ऑस्ट्रिया के डेविस पिचनर को हराकर पुरुष एकल खिताब जीता है और इसका आयोजन स्थल है कर्नाटक के कलबुर्गी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2024 कहां पर आयोजित किया जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी अजरबैजान। तो संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2024 अजरबैजान में आयोजित किया जाएगा। COP 29 का मतलब पार्टियों को पार्टियों का उनतीसवां सम्मेलन है, जो एक महत्वपूर्ण वैश्विक कार्यक्रम है जहां राष्ट्र जलवायु परिवर्तन पर चर्चा और रणनीतिक बनाने के लिए एकत्रित होते हैं। इसे पृथ्वी शिखर सम्मेलन के रियो शिखर सम्मेलन या रियो सम्मेलन के रूप में भी जाना जाता है। कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टी सम्मेलन यानी COP में वो देश शामिल होते हैं जिन्होंने उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में हुए मूल जलवायु समझौते पर दस्तखत किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला एवं सहायता समूहों को सशक्त बनाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नवंबर 2023 में किस योजना को शुरू किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए नमो ड्रोन दीदी योजना। तो महिला एवं सहायता समूहों को सशक्त बनाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नवंबर 2023 में नमो ड्रोन दीदी योजना को शुरू किया है। इस योजना के तहत कृषि के क्षेत्र में महिलाओं का बेहतर योगदान सुनिश्चित करने और ड्रोन के जरिए खेती को आसान बनाने के लिए पूरे देश में 15,000 नमो ड्रोन दीदी को प्रशिक्षित किया जाएगा। कल की वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस देश द्वारा पृथ्वी की सबसे गहरी प्रयोगशाला शुरू की गई है, और इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन सी चीन। तो हाल ही में चीन देश के द्वारा पृथ्वी की सबसे गहरी प्रयोगशाला शुरू की गई है। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, किस राज्य में पीएम कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस की स्थापना करने की घोषणा की गई है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर करना, और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।